नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel auto bike junction में। TVS Jupiter कंपनी का बेस्ट सेलिंग scooter है, लेकिन ये अब तक 110 सीसी सेगमेंट में आता था। ऐसे में सवाल यह था कि जब पूरा बाजार तेजी से 125 सीसी सेगमेंट की तरफ बढ़ रहा है तो TVS Jupiter कहाँ है?
नई शानदार दमदार स्टाइलिश TVS Jupiter 125।
फाइनली अब इस सवाल का जवाब टीवीएस मोटर कंपनी ने दे दिया है। कंपनी ने पिछले साल अक्टूबर महीने में अपने TVS Jupiter 125 को लॉन्च किया, जिसमें कई बड़े बदलाव किए गए हैं। हालांकि ये बदलाव आपके बजट में कितना फिट बैठता है, ये आज हम आपको अपने रिव्यू में बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो पूरा अंत तक देखें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। सबसे पहले इसके फ्रंट की बात करें तो इसके रियर व्यू मिरर और फ्रंट पैनल के दोनों तरफ क्रोम दिए गए हैं। सामने से देखने में यह आपको काफी हद तक होंडा एक्टिवा 125 जैसा ही लगेगा। सामने ऊपर की ओर फाइबर की बॉडी दी गई है, जबकि नीचे की ओर मेटल दिया गया है। पीछे की ओर कोई खास बदलाव नहीं किया गया है। इसके रियर लैंप और टर्न इंडिकेटर में एलईडी की जगह बल्ब लाइट दी गई है, यानी कंपनी ने सेफ्टी और कास्ट कटिंग का अच्छा खासा ध्यान दिया है। जो इम्पैक्ट वाले हिस्से हैं वहां मेटल बॉडी दी गई है, बाकी सभी जगहों पर प्लास्टिक बॉडी दिया है। इसके अलावा एलईडी की जगह बल्ब लाइट देकर बचत की है। TVS Jupiter 125 में नया 124.8 सीसी का single cylinder two valve four stroke air cooled engine दिया गया है। ये इंजन आपको कंपनी के 125 सीसी सेगमेंट वाले किसी भी टू व्हीलर में नहीं मिलता है। इसका इंजन पैंसठ सौ आरपीएम पर 8.04 बीएचपी की मैक्सिमम पावर और 4500 आरपीएम पर 10.5 एनएम की टर्क जनरेट करता है। इसका इंजन सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन से लैस है। TVS Jupiter 125 में इस सेगमेंट की सबसे लंबी सीट दी गई है, जहां दो लोग आसानी से बैठ सकते हैं और इसके बावजूद देखा जाए तो यहां पर काफ़ी स्पेस मिल रहा है। इसके अलावा इस सेगमेंट में सबसे बड़ा 33 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। TVS Jupiter 125 में किए गए बड़े बदलाव की बात करें तो अब पीछे के बजाय आपको इसके फ्रंट में पैरों के नीचे पेट्रोल टैंक मिलता है। कंपनी का कहना है कि यह काफ़ी सेफ है, अगर नीचे के पैनल पर किसी चीज़ से टक्कर भी लगती है तो इसमें कोई हादसा नहीं होगा। यह दावा कई मायने में सही भी लगता है। इसके अलावा अब इसके फ्रंट की ओर फ्यूल फिलर कैप मिलता है, जो scooter की चाबी से सामने की तरफ ही खुल जाता है। यानी अब आपको पेट्रोल भराने के लिए सीट को खोलना नहीं पड़ेगा। सामने की ओर दिए गए फ्यूल कैप को ओपन करके आप बिना किसी परेशानी के पेट्रोल भरवा सकते हैं। यह बहुत हद तक इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की तरह है, जहां चार्जिंग के लिए आपको सामने की ओर चार्जिंग पोर्ट मिलता है। TVS Jupiter 125 में स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए एक यूएसबी पोर्ट दिया गया है, जिसकी मदद से आप ड्राइव करते समय भी अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं।
यूएसबी पोर्ट के ठीक नीचे आपको दो लीटर का ग्लव बॉक्स मिलेगा, जिसमें आप पानी के बाटल या फिर स्मार्टफोन को आसानी से कैरी कर सकते हैं। TVS Jupiter में बेहतर फ्यूल इफिशियंसी के लिए इंटेलिगो तकनीकी दी गई है। इस फीचर को आसान भाषा में समझें तो जब यह scooter ट्रैफिक लाइट या किसी दूसरी जगह पर कुछ देर तक रुका रहेगा तो इसका इंजन अपने आप बंद हो जाएगा। वहीं जैसे ही आप थ्रॉटल देंगे, इंजन वापस से स्टार्ट हो जाएगा। कंपनी का दावा है कि इस तकनीक से पहले के मुकाबले पंद्रह फीसदी ज़्यादा माइलेज मिलेगा, वहीं इंजन की उम्र भी बढ़ेगी। सेफ्टी की बात करें तो TVS Jupiter 125 में side stand cut off feature दिया गया है। आसान भाषा में कहें तो अब scooter तभी स्टार्ट होगा जब आप इसके साइड स्टैंड को हटाएंगे। इसके अलावा अगर चलते समय में गलती से साइड स्टैंड लग गया तो यह अपने आप बंद हो जाएगा, यानी अब आपको ड्राइव करते समय साइड स्टैंड की चिंता करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें सभी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जहां स्पीड को मॉनिटर करने के लिए इसमें एनालॉग मीटर मिलता है। इसकी स्क्रीन पर आप कई सारी जानकारियां को एक साथ एक्सेस कर सकते हैं। इसमें odometer, side stand indicator, trip meter और फ्यूल इंडिकेटर भी शामिल है। इसके अलावा scooter की स्क्रीन पर आप इकोनॉमिक स्पीड देख सकते हैं, जिस पर ड्राइव करके आप मैक्सिमम माइलेज पा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि TVS Jupiter 125 चलाने में कैसा है। इसका वजन केवल 108 किलोग्राम है। यही कारण है कि जब आप इसे चलाएंगे तो आपको लाइट ड्राइव का अनुभव मिलेगा। इसकी हैंडलिंग काफ़ी स्मूथ है। घुमावदार सड़कों पर भी इसमें काफ़ी बेहतर ग्रिप मिलती है। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस एक मिलीमीटर और इसकी सीट की ऊंचाई 790 मिलीमीटर है। scooter का डायमेंशन ऐसा है कि आप इसे सिटी में चलाएं या फिर हाईवे पर, दोनों ही जगहों पर आपको कंफर्टेबल राइड का अनुभव मिलेगा। कहने के लिए ये एक कम्यूटर scooter है, लेकिन 70 से 75 किलोमीटर तक की स्पीड को ये आसानी से पकड़ लेता है। दोस्तों, अगर इसके Ex showroom price को देखें तो TVS Jupiter 125 के ड्रम वेरिएंट की कीमत चौहत्तर हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये है। वहीं इसके ड्रम एलॉय वेरिएंट की कीमत छिहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये है, जबकि इसके डिस्क ब्रेक वेरिएंट की कीमत इक्यासी हज़ार तीन सौ रुपये है। आप इसे कम से कम डाउन पेमेंट पर भी ले सकते हैं। कम से कम ईएमआई और ज़्यादा से ज़्यादा मंथली किस्त बन जाती है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के रिव्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।